इस वीडियो में आप रोडी की विशिष्टाओं और उसके उपयोगों के बारे में जानेंगे रोडी, चट्टान या पत्थर के अन्यमित आकार के टुकडे होते हैं, जिनें उनकी श्रेणी के आधार पर कई आकारों में तोड़ा या पिसा जाता है चिनाई के कार्य में अधिकतर इनका प्रयोग कॉंक्रीट बनाने के लिए किया जाता है आम तोर पर रोडी के रूप में बजरी, कंकड, ग्रानाइट और सैंड्स्टोन जैसे पत्थरों का प्रयोग किया जाता है रोडी आपके कार्य के लिए उप्यूक्थ है या नहीं, यह सुनिष्षित करने के लिए कुछ निरिक्षन किया जा सकता है यह सुनिष्षित करे कि रोडी में जैविक गंदगी, मिट्टी या गात की कोई मात्रा उपस्थित नहीं है रोडी को आकार के आधार पर तीन मुख्य श्टेणियों में वर्गिकृत किया जा सकता है छोटी रोडी पॉने 5 से 20 मिलिमीटर के बीच में होती है मद्यम रोडी 20 से 40 मिलिमीटर के बीच में होती है बैडी रोडी 40 से 80 मिलिमीटर के बीच में होती है कॉंक्रीट बनाने के लिए रोडी को मसाले में डाल कर एक फावडे की सहयता से तब तक मिलाए जब तक रोडी मसाले में सामान रूप से न मिल जाए विशेश प्रयोग के लिए आवशक सामगरियों के अनुपात को जानने के लिए मिश्टन डिजाइन और पद्धती विवरन को ध्यान में रखे मिश्टन बहुत कड़ा नहीं होना चाहिए कि काम करने में मुश्किल हो जाए नहीं बहुत पतला होना चाहिए जिसे पानी अलग हो जाए अब आपने रेडी की विशेशताओं और उसके उप्योगों के बारे में जान लिया है